नमस्कार विद्यार्थियों, मैं जय भगवान आपका JB's Social Sciences क्लासेस में स्वागत करता हूँ। आज का हमारा जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं दसवीं कक्षा की भूगोल की पुस्तक के पाठ दो के बारे में बताऊंगा। उस पाठ को शुरू करने से पहले आप JB's Social Sciences क्लासेस के इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। विद्यार्थियों, इस वीडियो में हम भूगोल पुस्तक के पाठ दो वन एवं वन्य जीव संसाधन के बारे में पढ़ेंगे। विद्यार्थियों, आपको ये पता होना चाहिए कि हमारी जो पृथ्वी है, ये पृथ्वी सौर मंडल के उन ग्रहों में अद्वितीय ग्रह है जिन पर जीवन है। हमारी इस पृथ्वी पर जीवन होने के बहुत सारे कारण हैं। उन कारणों में से ये है कि पृथ्वी का काफ़ी बड़े हिस्से पर जल है और जलों से ही जीव की पहली उत्पत्ति हुई और पृथ्वी पर संसार में विभिन्न प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं। वो एक तरह से हमारे वन्य संसाधन है। तो विद्यार्थियों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि जो हमारे पृथ्वी ग्रह है, इस पर हम सूक्ष्म जीवाणुओं और बैक्टीरिया, जोंक से लेकर वट वृक्ष, हाथी और ब्लू व्हेल तक करोड़ों दूसरे जीवधारियों के साथ रहते हैं। यह पूरा आवासीय स्थल जिस पर हम रहते हैं अत्यधिक जैव विविधताओं से भरा हुआ है। विद्यार्थियों, प्रश्न है कि जैव विविधता क्या है, यह मानव जीवन के लिए क्यों महत्वपूर्ण है? विद्यार्थियों, आपको पता होना चाहिए कि हमारे देश में लगभग इक्यासी हजार वन्य जीवन उपजातियां और लगभग सैंतालीस हजार वनस्पति उपजातियां पाई जाती हैं। वनस्पति उपजातियों में से लगभग पंद्रह हजार उपजातियां भारत मूल की ही हैं। तो विद्यार्थियों, जैव विविधता का मतलब है कि जीवन में जो जैव हैं उनमें जो विविधता है, भारत में और क्या पूरी पृथ्वी पर विभिन्न प्रकार के जीव जंतु, पेड़ पौधे, वन्य वनस्पतियां इत्यादि पाई जाती हैं। तो इस भिन्नता को ही जैव विविधता कहते हैं। वास्तव में देखें तो भारत में जैव विविधता के संदर्भ में विश्व के सबसे समृद्ध देशों में से एक है। यहाँ विश्व की सारी जैव उपजातियों की आठ प्रतिशत संख्या लगभग सोलह लाख पाई जाती है और ये सभी खोजी जाने वाली उपजातियों से दो या तीन गुना है। आप पहले ही भारत में पाए जाने वाले वनों और वन्य जीव जंतुओं के संसाधनों के क्षेत्रफल और किस्मों के बारे में पढ़ चुके हैं। आपने सोचा होगा कि इन संसाधनों का आपके दैनिक जीवन में क्या महत्व है। ये विविध वनस्पति और प्राणीजात हमारे हर रोज के जीवन में इतने गुथे हुए हैं कि हम इसकी कदर नहीं करते, परंतु पर्यावरण के प्रति हमारी असंवेदनाओं के कारण पिछले कुछ समय से इन संसाधनों पर भारी दबाव पड़ा है। तो विद्यार्थियों, ये जैव विविधता का मनुष्य के जीवन में क्या महत्वपूर्ण स्थान है? तो मानव और दूसरे जीवधारी एक जटिल पारिस्थितिक तंत्र का निर्माण करते हैं, जिसका हम मात्र एक हिस्सा हैं और अपने अस्तित्व के लिए इसके विभिन्न तत्वों पर निर्भर करते हैं, जैसे कि वायु जिसमें हम सांस लेते हैं, जल जिसे हम पीते हैं और मृदा जो अनाज पैदा करती है, जिसके बिना हम जीवित नहीं रह सकते। पौधे, पशु और सूक्ष्म जीव इनका पुनः सृजन करते रहते हैं। इन वानस पारिस्थितिक तंत्र में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं, क्योंकि ये प्राथमिक उत्पाद हैं जिन पर दूसरे सभी जीव निर्भर करते हैं। वन्य जीवन और कृषि फ़सल उपजातियों में अत्यधिक जैव विविधता पाई जाती है। यह आकार और कार्य में विभिन्न है, परंतु अंतर्निर्भरताओं के जटिल जाल द्वारा एक तंत्र में गुथी हुई है। कहने का तात्पर्य यह है कि यदि ये जैव विविधता ना हो तो मनुष्य का जीवन चलना बहुत ही दूभर हो जाएगा। अब हम अगले प्रश्न पर विचार करते हैं कि विस्तार पूर्वक बताइए कि मानव क्रियाएँ किस प्रकार प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास के लिए कारण उत्तरदायी हैं। विद्यार्थियों, चाहे भारत में वनस्पति जात और प्राणी जात में बहुत ज़्यादा विविधता है और भारत इसमें बहुत समृद्ध है, लेकिन फिर भी भारत में और भारत में ही क्या, पूरे विश्व में जो मनुष्य है, मनुष्य ने जो है बहुत बड़े पैमाने पर कटाई की है और स्पेशली भारत में जिस पैमाने पर वनों में कटाई हो रही है वह विचलित कर देने वाली बात है। देश में वन आवरण के अंतर्गत अनुमानित छह लाख सैंतीस हजार दो सौ तिरानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्र है। यह देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का उन्नीस दशमलव उनतालीस प्रतिशत हिस्सा है। सघन वन ग्यारह दशमलव अड़तालीस प्रतिशत, खुला वन सात दशमलव सात छह प्रतिशत और मैंग्रोव ज़ीरो दशमलव एक पाँच प्रतिशत। स्टेट ऑफ़ फॉरेस्ट रिपोर्ट उन्नीस सौ निन्यानवे के अनुसार वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे के सघन वनों के क्षेत्र में दस हजार अट्ठानवे वर्ग किलोमीटर में वृद्धि हुई है, परंतु वन क्षेत्र में विभिन्न संगठनों द्वारा वृक्षारोपण से हुई है। यह रिपोर्ट प्राकृतिक वनों और वृक्षारोपणों कृत्रिम वन में अंतर नहीं करती, इसलिए इस रिपोर्ट के आधार पर हम प्राकृतिक वनों के वास्तविक ह्रास का ठीक तरह से अनुमान नहीं लगा सकते। मनुष्य ने जिस तरह से अंधाधुंध वनों की कटाई की है, उससे वनस्पति जात और वन्य प्राणी खतरे में आ गई है। कैसे, आओ इसके बारे में जानते हैं।
कुछ अनुमान यह कह सकते हैं कि भारत में 10 प्रतिशत वन्य वनस्पति जात और 20 प्रतिशत स्तनधारियों को लुप्त होने का खतरा है। इनमें से कई उपजातियाँ तो नाजुक अवस्था में है और लुप्त होने के कगार पर है। इनमें से चीता, गुलाबी सिर वाली बतख, पहाड़ी कोयल और जंगली चित्तीदार उल्लू और मधुका, इग्निसिगनिस, महुआ की जंगली किस्म और होबरडिया हेप्टान्यूरोन जो घास की एक प्रजाति है, जैसे पौधे शामिल है। वास्तव में कोई नहीं बता सकता कि अब तक कितनी प्रजातियाँ लुप्त हो चुकी हैं। आज हमारा ध्यान बहुत अधिक बड़े और दिखाई देने वाले प्राणियों और पौधों के लुप्त होने पर अधिक केंद्रित है, परंतु छोटे प्राणी जैसे कीट और पौधे भी महत्वपूर्ण होते हैं। क्या विद्यार्थियों आपको मालूम है कि भारत में बड़े प्राणियों में से स्तनधारियों की उनासी जातियाँ, पक्षियों की चवालीस जातियाँ, सरीसृपों की पंद्रह जातियाँ और स्थलचरों की तीन जातियाँ लुप्त होने का खतरा बना हुआ है। लगभग 1500 पादप जातियों के भी लुप्त होने का खतरा है। फूलदार वनस्पति और रीढ़धारी प्राणियों के लुप्त होने की दर लुप्त होने की प्राकृतिक दर से 50 से 100 गुना ज़्यादा है। अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण और प्राकृतिक संसाधन संरक्षण संघ IUCN के अनुसार इन जातियों को निम्न श्रेणी में विभाजित किया गया है। सामान्य जातियाँ वे जाति कहलाती हैं जिनके जीवित रहने के लिए सामान्य मानी जाती हैं, जैसे कि पशु, साल, चीड़ और कृतंक, रोडेंट्स इत्यादि। संकटग्रस्त जातियाँ वे जातियाँ होती हैं जिनके लुप्त होने का खतरा है, जिन विषम परिस्थितियों के कारण इनकी संख्या कम हुई है। यदि वे जारी रहती हैं तो हमें इन जातियों का जीवित रहना कठिन है। काला हिरन, मगरमच्छ, भारतीय जंगली गधा, गेंडा, शेर, पूंछ वाला बंदर, संगाई, मणिपुरी हिरन जिसे कहते हैं इत्यादि इस प्रकार की जातियों के उदाहरण हैं। स्थानिक जातियाँ कौन सी होती हैं? प्राकृतिक या भौगोलिक सीमाओं से अलग विशेष क्षेत्रों में पाई जाने वाली जातियाँ अंडमानी टील, निकोबारी कबूतर, अंडमानी जंगली सुअर और अरुणाचल के मिथुन इन जातियों के उदाहरण हैं। तो अब ये लुप्त होने वाली जातियाँ कौन कौन सी हैं? ये वे जातियाँ हैं जो इनके रहने के आवासों में खोज करने पर अनुपस्थित पाई गई हैं। ये उपजातियाँ स्थानीय क्षेत्र, प्रदेश, देश, महाद्वीप या पूरी पृथ्वी पर लुप्त हो गई हैं। ऐसी उपजातियों में एशियाई चीता और गुलाबी सिर वाली बतख शामिल है। विद्यार्थियों, यदि आप चारों ओर नजर दौड़ाएँगे तो आप पाएँगे कि किस प्रकार हमने प्राकृतिक को संसाधनों में परिवर्तित कर दिया है। हमें लकड़ी, छाल, पत्ते, रबड़, दवाइयाँ, भोजन, ईंधन, चारा, खाद इत्यादि प्रत्यक्ष और परोक्ष रूप से वनों व वन्य जीवन से प्राप्त होता है। इसलिए हम ही जिन्होंने वन और वन्य जीवन को नुकसान पहुँचाया। भारत में वनों को सबसे बड़ा नुकसान उपनिवेशिक काल में, उपनिवेशिक काल का मतलब जब भारत पर अंग्रेज़ों का शासन काल था तो उस समय में जब रेलवे लाइन की बिछी थी, कृषि, व्यवसाय, वाणिज्य, वानिकी और खनन क्रियाओं से में वृद्धि हुआ। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भी वन संसाधनों के सिकुड़ने से कृषि का फैलाव महत्वपूर्ण कारकों में से एक रहा। भारत के वन सर्वेक्षण के अनुसार उन्नीस सौ इक्यावन और 1980 के बीच लगभग 26,200 वर्ग किलोमीटर वन क्षेत्र भूमि में परिवर्तित किया गया। अधिकतर जनजातीय क्षेत्रों विशेषकर पूर्वोत्तर और मध्य भारत में स्थानांतरित झूम खेती अथवा स्लैश और बर्न खेती के चलते वनों की कटाई से निम्नीकरण हुआ। बड़ी बड़ी विकास परियोजनाओं ने भी वनों को बहुत नुकसान पहुँचाया है। उन्नीस सौ बावन से नदी घाटी परियोजनाओं के कारण 5000 वर्ग किलोमीटर से अधिक वन क्षेत्रों को साफ़ करना पड़ा। यह प्रक्रिया अभी भी जारी है और मध्य प्रदेशों में चार लाख हेक्टेयर से भी अधिक वन क्षेत्र नर्मदा सागर परियोजना के पूर्ण हो जाने से जलमग्न हो जाएगा। वनों की बर्बादी में खनन ने भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। पश्चिमी बंगाल में बक्सा टाइगर रिजर्व डोलोमाइट के खनन के कारण गंभीर खतरे में है। इसने कई प्रजातियों के प्राकृतिक आवासों को नुकसान पहुँचाया है और कई जातियाँ जिसमें भारतीय हाथी भी शामिल है, के आवागमन मार्ग को बाधित किया है। बहुत से वन अधिकारी और पर्यावरणविद यह मानते हैं कि वन संसाधनों की बर्बादी में पशुचारण और ईंधन के लिए लकड़ी कटाई मुख्य भूमिका निभाती है। यद्यपि इसमें कुछ सच्चाई हो सकती है, परंतु चारे और ईंधन हेतु लकड़ी की आवश्यकता पूर्ति मुख्यतः पेड़ों की टहनियाँ काटकर की जाती है, न कि पूरे पेड़ काटकर की जाती है। वन पारिस्थितिक तंत्र देश के मूल्यवान वन पदार्थों, खनिजों व वन संसाधनों के संचय कोष हैं, जो तेज़ी से विकसित और औद्योगिक शहरी व्यवस्था की मांग की पूर्ति के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये आरक्षित क्षेत्र अलग अलग क्षेत्र लोगों के लिए अलग अलग मायने रखते हैं और विभिन्न वर्गों के बीच संघर्ष के लिए अनुकूल परिस्थितियाँ पैदा करते हैं। अब अगला प्रश्न है, भारत में विभिन्न समुदायों ने किस प्रकार वनों और वन्य जीव संरक्षण और रक्षण में योगदान किया है, इसका हम विस्तार पूर्वक चर्चा करते हैं। वन्य जीवन और वनों में तेज़ी गति से हो रहे ह्रास के कारण इनका संरक्षण बहुत आवश्यक है और हमें वनों व वन्य जीवन का संरक्षण करना बहुत ज़रूरी है। संरक्षण से पारिस्थितिकी की विविधता बनी रहती है तथा हमारे जीवन साध्य संसाधन जल, वायु और मृदा बने रहते हैं। यह विभिन्न जातियों में बेहतर जनन के लिए वनस्पति और पशुओं में जीन्स विविधता को भी संरक्षित करती है। उदाहरण के तौर पर हम कृषि में अभी भी पारंपरिक फ़सलों पर निर्भर करते हैं। जलीय जैव विविधता मोटे तौर पर मछली पालन बनाए रखने के निर्भर है। 1960 और 70 के दशकों के दौरान पर्यावरण संरक्षकों ने राष्ट्रीय वन्य जीवन सुरक्षा कार्यक्रम की पुरजोर मांग की। भारतीय वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में लागू किया गया था, जिसमें वन जीवों के आवास रक्षण के अनेक प्रावधान थे। सारे भारत में रक्षित जातियों की सूची भी प्रकाशित की गई। इस कार्यक्रम के तहत बची हुई संकट ग्रस्त जातियों के बचाव पर शिकार प्रतिबंधन पर वन्य जीव आवासों का कानूनी रक्षण तथा जंगली जीवों के व्यापार पर रोक लगाने आदि पर प्रबल ज़ोर दिया गया। तत्पश्चात केंद्र सरकार व कई राज्य सरकारों ने राष्ट्रीय उद्यान, वन्य जीव पशु विहार सेंचुरी स्थापित किए, जिनके बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं। केंद्रीय सरकार ने कई योजनाओं को भी घोषणा की, जिनका उद्देश्य गंभीर खतरे में पड़े हुए कुछ विशेष वन प्राणियों को रक्षण प्रदान करता था। इन प्राणियों में बाघ, एक सींग वाला गेंडा, कश्मीरी हिरन अथवा हुंगल, तीन प्रकार के मगरमच्छ, स्वच्छ जल मगरमच्छ, लवणीय जल मगरमच्छ और घड़ियाल, एशियाई शेर और अन्य प्राणी शामिल है। इसके अतिरिक्त कुछ समय पहले भारतीय हाथी, काला हिरण, चिंकारा, भारतीय गोडावन और हम हिम तेंदुआ आदि के शिकार और व्यापार पर संपूर्ण अथवा आंशिक प्रतिबंध लगाकर कानूनी रक्षण किया गया। वन्य और वन जीवन के संसाधनों के प्रकार और वितरण के बारे में हमने पढ़ा। अब यदि हम वन और वन्य जीवन संसाधनों को संरक्षित करना चाहें तो उनका प्रबंधन, नियंत्रण और विनियमन अपेक्षाकृत कठिन है। भारत में अधिकतर वन और वन्य जीवन या तो परोक्ष रूप से सरकार के अधिकार क्षेत्र में है या वन विभाग अथवा अन्य विभागों के ज़रिए सरकार के प्रबंधन में है। इन्हें निम्नलिखित वर्गों में हम बांट सकते हैं। आरक्षित वन किसे कहते हैं? आरक्षित वन का मतलब है देश में आधे से अधिक वन क्षेत्र आरक्षित वन घोषित किए गए हैं, जहाँ तक वन और वन्य प्राणियों के संरक्षण की बात है। आरक्षित वनों को सर्वाधिक मूल्यवान माना जाता है। रक्षित वन किसे कहते हैं? वन विभाग के अनुसार देश के कुल वन क्षेत्र का एक तिहाई हिस्सा रक्षित है। इन वनों को और अधिक नष्ट होने से बचाने के लिए इनकी सुरक्षा की जाती है। तीसरा है, अवर्गीकृत वन किसे कहते हैं? अवर्गीकृत वन अन्य सभी प्रकार के वन और बंजर भूमि जो सरकार, व्यक्तियों और समुदायों के स्वामित्व में होते हैं, अवर्गीकृत वन कहे जाते हैं। आरक्षित और रक्षित वन ऐसे स्थायी वन क्षेत्र हैं जिनका रखरखाव, इमारती लकड़ी, अन्य वन पदार्थों और उनके बचाव के लिए किया जाता है। मध्य प्रदेश में स्थायी वनों के अंतर्गत सर्वाधिक क्षेत्र है जो कि प्रदेश के कुल वन क्षेत्र का पचहत्तर प्रतिशत है। इसके अतिरिक्त जम्मू और कश्मीर, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, केरल, तमिलनाडु, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र में भी कुल वनों का एक बहुत बड़ा आरक्षित वनों का है, जबकि बिहार, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उड़ीसा और राजस्थान में कुल वनों में रक्षित वनों का एक बड़ा अनुपात है। पूर्वोत्तर के सभी राज्यों में गुजरात में अधिकतर वन क्षेत्र अवर्गीकृत वन है तथा स्थानीय समुदायों के प्रबंधन में है। आप देख सकते हैं किस प्रकार से भारत में राष्ट्रीय उद्यान, वन्य प्राणी अभयारण्य बनाए गए हैं। मानचित्र पर आप इन सभी का प्रदर्शन करके इस टॉपिक को अच्छी तरह से समझ सकते हैं।
अब प्रश्न है, वन और वन्य जीव संरक्षण में सहयोगी रीति रिवाजों पर एक निबंध लिखिए। वन संरक्षण की नीतियों में हमारे देश में कोई बात नई बात नहीं है। हम आमतौर पर इस बात से अनजान हैं कि वन हमारे देश के कुछ मानव प्रजातियों के आवास भी हैं। भारत के कुछ क्षेत्रों में तो स्थानीय समुदायों, सरकारी अधिकारियों के साथ मिलकर अपने आवास स्थलों के संरक्षण में जुटे हुए हैं, क्योंकि इसी से दीर्घकाल में उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति हो सकती है। सरिस्का बाघ रिजर्व में राजस्थान के गाँवों के लोग वन्य जीव संरक्षण अधिनियम के तहत वहाँ से खनन कार्य बंद करवाने के लिए संघर्षरत हैं। कई क्षेत्रों में तो लोग स्वयं वन्य जीव आवासों की रक्षा कर रहे हैं और सरकार की ओर से हस्तक्षेप भी स्वीकार नहीं कर रहे हैं। राजस्थान के अलवर में पाँच गाँवों में के लोगों ने तो 1200 हेक्टेयर वन भूमि भैरवदेव डाक व सेंचुरी घोषित कर दी है, जिसके अपने ही नियम कानून हैं जो शिकार वर्जित हैं तथा बाहरी लोगों की घुसपैठ से यहाँ के वन्य जीवन को बचाते हैं। इसी प्रकार हिमालय में भी जो है, हिमालय के प्रसिद्ध चिपको आंदोलन कई क्षेत्रों में वन कटाई रोकने में कामयाब नहीं रहा, पर अपितु यह भी दिखाया गया है कि स्थानीय पौधों की प्रजातियों को प्रयोग करके सामुदायिक वनीकरण अभियान को सफल बनाया जा सकता है। पारंपरिक वन संरक्षण तरीकों को पुनर्जीवित अथवा पारिस्थितिकी कृषि के नए तरीकों का विकास अव्यापक हो गया है। टिहरी में किसानों का बीज बचाओ आंदोलन और नवदाने ने दिखा दिया है कि रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग के बिना भी विविध फ़सल उत्पादन द्वारा आर्थिक रूप से व्यवहार्य कृषि उत्पादन संभव है। भारत में संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रम रक्षित वनों के प्रबंधन और पुनर्निर्माण में स्थानीय समुदायों की भूमिका के महत्व को उजागर करते हैं। औपचारिक रूप से इन कार्यक्रमों की शुरुआत उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई थी, जब उड़ीसा राज्य ने संयुक्त वन प्रबंधन का पहला प्रस्ताव किया था। वन विभाग के अंतर्गत संयुक्त वन प्रबंधन क्षरित वनों के बचाव के लिए कार्य करता है और हम इसमें गाँव के स्तर पर संस्थाएँ बनाई गई हैं, जिसमें ग्रामीण और वन विभाग के अधिकारी संयुक्त रूप से कार्य करते हैं। इसके बदले ये समुदाय मध्य स्तरीय लाभ जैसे गैर इमारती वन उत्पादों के हकदारी होते हैं तथा सफल संरक्षण से प्राप्त इमारती लकड़ी भी लाभ में भी भागीदार होते हैं। भारत में पर्यावरण के विनाश और पुनर्निर्माण की क्रियाशीलताओं से सीख मिलती है कि स्थानीय समुदायों को हर जगह प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन में शामिल करना चाहिए, परंतु स्थानीय समुदायों को फैसले लेने की प्रक्रिया में मुख्य भूमिका में आने में भी देर है। अतः वे ही विकास क्रियाएँ मान्य होंगी जो जनमानस पर केंद्रित हों, पर्यावरण हितैषी हों और आर्थिक रूप से प्रतिफल हों।
प्रकृति की पूजा सदियों पुराना जनजातीय विश्वास है, जिसका आधार प्रकृति के हर रूप की रक्षा करना है। इन्हीं विश्वासों ने विभिन्न वनों को मूल और कौमार्य रूप बचाकर रखा है, जिन्हें पवित्र पेड़ों से झुरमुट देवी देवताओं के वन कहते हैं। वनों के इन भागों में या तो वनों के ऐसे बड़े भागों में स्थानीय लोग ही घुसते हैं और न ही किसी अन्य को छेड़छाड़ करने देते हैं। कुछ समाज कुछ विशेष पेड़ों की पूजा करते हैं और आदिकाल से उनका संरक्षण करते आ रहे हैं। छोटा नागपुर क्षेत्र में मुंडा और संथाल जनजातियाँ महुआ और कदम के पेड़ों की पूजा करते हैं। उड़ीसा और बिहार की जनजातियाँ शादी के दौरान इमली और आम के पेड़ों की पूजा करती हैं। हम में से बहुत से व्यक्ति पीपल और वट वृक्ष को पवित्र मानते हैं। भारतीय समाज में अनेक संस्कृतियाँ हैं और प्रत्येक संस्कृति में प्रकृति और इसकी कृतियों को संरक्षित करने के लिए अपने पारंपरिक तरीके हैं। आमतौर पर झरनों और पहाड़ी चोटियों, पेड़ों और पशुओं को पवित्र मानकर उनका संरक्षण किया जाता है। आप अनेक मंदिरों के आसपास बंदर, लंगूर पाएँगे। उपासक उन्हें खिलाते पिलाते हैं और मंदिर के भक्तों में गिनते हैं। राजस्थान में बिश्नोई के गाँवों के आसपास आप काले हिरन, चिंकारा, नीलगाय और मोरों के झुंड देख सकते हैं, जो वहाँ के समुदायों का अभिन्न हिस्सा है और उनको नुकसान नहीं पहुंचाता है। तो इस तरह से विद्यार्थियों, हमारा जो ये पाठ कंप्लीट होता है, जिसमें जो है ये सभी जो अभ्यास के प्रश्न हैं, ये आपको मैंने इस पाठ में समझा चुका हूँ। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इन सभी प्रश्नों को आसानी से समझ गए होंगे और इन प्रश्नों को आसानी से कर सकते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी का धन्यवाद करता हूँ। Thank you.